नमस्कार दोस्तों, आप सभी को पता होगा कि आज से UPSC 2022 का मेंस स्टार्ट हो गया है और पहला पेपर था एसए का। यहाँ आप ये देख सकते हो एसए का पेपर है ये UPSC का। आपको टोटल दो एसए लिखने होते हैं, 125 मार्क्स का पर एसए होता है, 250 मार्क्स आपको मिलेंगे। दो सेक्शन होता है, हर सेक्शन में आपको चार एसए मिलेंगे और चार में से आपको एक चूज़ करना होगा। 1000 से लेकर 1200 वर्ड के बीच में आपको चीज़ें लिखनी होती हैं। हम यहाँ पे ब्रीफ में बात कर लेते हैं कि आप किस एसए को कैसे अप्रोच करोगे। और I would request कि जो लोग UPSC की तैयारी कर रहे हैं वो इस पेपर को ज़रूर अटेम्प्ट करिएगा। इसके बाद जब G S one, G S two, G S three और जी एस फोर का पेपर होगा UPSC का, तो हम उसको भी डिस्कस करेंगे। आपका पहला एस्से था forest are the best case study for economic excellence. आर्थिक समृद्धि हासिल करने के मामले में वन सर्वोत्तम प्रतिमान होते हैं। बेसिकली आपको यहाँ पे इकोनॉमिक इंपॉर्टेंस ऑफ फॉरेस्ट लिखना था, जो फॉरेस्ट के क्रिटिकल रोल हैं उनको लिखना था। फॉरेस्ट कैसे सस्टेनेबल डेवलपमेंट में हेल्प करते हैं, फॉरेस्ट कैसे इंक्लूसिविटी लाते हैं, क्या उनका डेवलपमेंट रोल है, कैसे वो सोशो इकोनॉमिक ग्रोथ में इंपॉर्टेंट रोल प्ले करते हैं। फॉरेस्ट को अलग सेक्टर से आपको इंक्लूड करके दिखाना था। फॉरेस्ट कैसे एम्प्लॉयमेंट प्रोवाइड करते हैं, खासकर जो वल्नरेबल सेक्शंस हैं उनको कैसे सेफ्टी नेट प्रोवाइड करता है फॉरेस्ट, आपको यहाँ पे वो लिखना था। दूसरा एस्से है poets are the unacknowledged legislator of the world. कवि संसार के अनधिकृत रूप के मान्य विधायक होते हैं। यहाँ आपको ये बात करना था कि जो पोएट्स हैं उनका कंट्रीब्यूशन ज़्यादातर रिकग्नाइज नहीं होता है। यहाँ आपको एग्जाम्पल्स देने थे, टैगोर की बात लिख सकते थे, रामधारी सिंह दिनकर, महादेवी वर्मा, कबीर की बात लिख सकते हो आप। आपको साथ में ये बताना था कि पोएट का क्या कंट्रीब्यूशन है हमारे सोसाइटी में। जैसे आप जानते हो यहाँ पे एग्जाम्पल आप दे सकते थे कबीर के दोहे का कि वो कितनी अच्छी बात है, कितनी इंपॉर्टेंट बातें लिखे थे जो बातें दिल तक पहुँचती हैं लोगों की। बट हमारे सोसाइटी में पोएट को उतना रिकग्निशन नहीं मिला जितना मिलना चाहिए था। देखिए ऐसे ऐसे में जितना आप एग्जाम्पल लिखोगे उतना ही अच्छा होगा। और बहुत सुंदर सुंदर इस बार टॉपिक आया है UPSC का। आप एक बार टॉपिक बैठ के देखोगे तो लगेगा कि पेपर बनाने में मेहनत की गई है। आपका तीसरा एस्से है history is a series of victories won by the scientific man over the romantic man. इतिहास वैज्ञानिक मनुष्य के रूमानी मनुष्य पर विजय हासिल करने का एक सिलसिला है। यहाँ पे आपको बेसिकली साइंटिफिक डेवलपमेंट के बारे में बात करनी थी। Ability of a man to turn thing into reality, इस पर्सपेक्टिव में आपको चीज़ों को लिखना था। चौथा है आपका a ship in harbour is safe but that is not what ship is for. जहाज बंदरगाह के भीतर सुरक्षित होता है परंतु इसके लिए तो वह होता नहीं है। काफ़ी फेमस कोट है ये। यहाँ पे आपको कंफर्ट जोन के बाहर निकल के काम करने के इंपॉर्टेंस को दर्शाना था। ये बताना था कि कभी भी रिस्क लेने से डरना नहीं चाहिए। यहाँ आप एग्जाम्पल दे सकते थे। एक कहावत है ना, आ, कौन सी मूवी आई थी मुझे याद नहीं आ रहा है, जिसका डायलॉग है कि रिस्क है तो इश्क है।
तो बेसिकली आपको यही बताना था यहाँ पे कि कभी भी कोई भी रिस्क लेने से डरना नहीं चाहिए। कोई भी अपॉर्चुनिटी आपके हाथ में आए तो उसको ग्रैब करना चाहिए। आप कंफर्ट जोन में अपने रहोगे, आप अपने बॉक्स में रहोगे तो कभी आप प्रोग्रेस नहीं करोगे। अगर आपको फ्यूचर में ग्रो करना है तो आपको रिस्क लेना होगा। इस पर्टिकुलर कोट में आपको यही लिखना था। और देखिए डिफरेंट डिफरेंट डायमेंशंस आपको इंक्लूड करना होगा। आप सोसाइटी के लेवल से लिख सकते हो, आप कंट्री के लेवल से लिख सकते हो। मैंने एस्से के एक इंपॉर्टेंट टॉपिक का वीडियो भी बनाया है, आप उस वीडियो को देखिएगा। यहाँ जो टॉपिक है मोस्टली फिलोसफिकल है और मैं इसको भी काफ़ी डिटेल वे में आगे कवर करूँगा और आपको बताऊंगा कि जो फिलोसफिकल एस्से है उसको कैसे अप्रोच किया जाता है, क्योंकि जो फिलोसफिकल एस्से होता है वो बाकी एस्से से थोड़ा अलग हो जाता है। यहाँ पे आपके लिखने का तरीका, आपके अप्रोच करने का तरीका थोड़ा अलग होता है। इसके बारे में दूसरे वीडियो में बात करूंगा। तो I hope आपको इन चार एस्से का मोटा मोटा आउटलाइन समझ में आ गया होगा। आप मुझे कमेंट करके बताइए कि आप एग्जाम दे रहे होते या फिर अगर आप एग्जाम देने गए हैं तो कौन सा एस्से आपने अटेम्प्ट किया है। खंड बी को देखते हैं। The time to repair the roof is when the sun is shining. छप्पर मरम्मत करने का समय तभी होता है जब धूप निकली होती है। यहाँ पे आपको राइट अपॉर्चुनिटी के बारे में बात करना था कि जब भी आपको राइट अपॉर्चुनिटी आए तो आपको उसको ग्रैब करना चाहिए। एक कहावत है ना, मौके पे चौका मारना, तो यहाँ पे वही सब चीज़ें लिखनी थी। और यहाँ पे आप एग्जाम्पल दे सकते हैं, जैसा ये किसी का पेपर है, मुझे पता नहीं, कुछ एग्जाम्पल दिया है उन्होंने, गांधी जी, चौरी चौरा और इंडिया का एलपीजी रिफॉर्म आया था जब, तो ऐसे एग्जाम्पल्स आप दे सकते हो। जितना भी आप जीएस पढ़े रहते हो कहीं ना कहीं से वहाँ से आपका कंटेंट मिलता है। तो जब भी ऐसे का पेपर होता है तो मैं पहले भी बोल चुका हूँ कि आप एक बार पूरा नज़र दौड़ा लिया कीजिए, G S one, G S two, G S three, G S four, उनके सिलेबस में जो भी टॉपिक मेंशन है उनको एक बार आप ध्यान दे दिया कीजिए, आपको बहुत कंटेंट वहीं से मिल जाएंगे। नेक्स्ट आपका एस्से है you can not step twice in the same river. आप उस नदी में दोबारा नहीं उतर सकते हैं। इस एस्से में बेसिकली आपको ये बात करनी है कि जो समय है वो बहुत फास्ट गति से चेंज हो रहा है। इंसान की लाइफ हो गई, सोसाइटी हो गया, वर्ल्ड हो गया, वो लगातार चेंज हो रहा है। तो ये बात ज़रूरी नहीं कि कोई काम आप सेम करोगे तो उसका रिजल्ट भी आपको सेम मिलेगा। आप सेम काम करोगे तो समय के साथ उसका इफेक्ट बदलेगा और समय के साथ आपको दूसरा रिजल्ट मिलेगा। इसीलिए एक कहावत है कि you only get one chance, तो यहाँ उसी चीज़ की बात कर रहा है। नेक्स्ट आपका है सातवां, a smile is a chosen vehicle for all the ambiguities. हर असमंजस के लिए मुस्कुराहट ही चुनिंदा साधन है। यहाँ पे मुझे तारक मेहता का उल्टा चश्मा का एक डायलॉग याद आ रहा है कि प्रॉब्लम तो है सबके साथ, बस नज़रिए की है बात। तो बेसिकली इस एस्से में आपको यही लिखना था कि लाइफ में कोई भी प्रॉब्लम आए आपको उस प्रॉब्लम का हंस के सामना करना है। स्ट्रगल सबके लाइफ में होती है। आप यहाँ पे एग्जांपल दे सकते हो, जैसे जेके रोलिंग का एग्जांपल देखिए कि कितने स्ट्रगल के बाद उनका हैरी पॉटर नॉवेल पब्लिश हुआ। इस तरह काफ़ी फेमस पर्सनैलिटी का एग्जाम्पल दे के आप अपनी बातों को एविडेंट कर सकते हो, अपनी बातों पे वजन ला सकते हो। तो ऐसे क्वेश्चन जो मैं बोलता हूँ ना, इनमें एग्जाम्पल्स का बहुत महत्व रहता है। नेक्स्ट आपका आठवां लास्ट है, just because you have a choice it does not mean that any of them has to be right.
केवल इसलिए कि आपके पास विकल्प है, इसका यह अर्थ कदापि नहीं है कि उनमें से किसी को भी ठीक होना ही होगा। ये ऐसे बेसिकली ये बोल रहा है कि लाइफ में अगर आपके पास कोई चॉइसेस है तो ज़रूरी नहीं है कि आपको उन चॉइसेस में से ही कुछ चूज़ करना है। आप अपना एक अलग पाथ क्रिएट कर सकते हो। ज़िंदगी में आप चीज़ें एक्सप्लोर करना सीखो, नई नई चीज़ें खोजना सीखो। तो यहाँ पे टोटल मैंने आठ एसे को डिस्कस कर लिया है। इसके बाद जब जीएस का पेपर होगा तो मैं उसको भी डिस्कस करूँगा। आप मुझे कमेंट करके बताइए कि आप कौन सा एसे लिखेंगे, और जैसा मैंने बोला है जो अगले साल एग्जाम देने वाले हैं वो ज़रूर इस पेपर को अटेम्प्ट करें। धन्यवाद।